Hello my dear friends welcome to my YouTube channel L I S expert मैं अपने चैनल एल I S expert पर आप सब लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये मेरे हाथ में paper UGC NET paper first का और ये पेपर टू का सिलेबस है। इसमें से मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहती हूँ, ठीक है? और डिस्कस भी करना चाहती हूँ, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया मिले कि हम पेपर को किस तरह अटैम्प्ट कर सकते हैं और मार्क्स गेन्स कर सकते हैं, है ना? पार्ट वन में भी मैंने कुछ टिप्स और टिप्स आपको बताई थी पेपर को किस तरह अटैम्प्ट करना चाहिए और क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। लेकिन आ, मैं यहाँ पे ये भी बताऊँगी कि टाइम मैनेजमेंट किस तरीके से करना है पेपर में और साथ में ये भी बताऊँगी कि किस किस यूनिट्स को हमें कवर कर सकते हैं हम कम से कम टाइम में और कौन से यूनिट्स हैं जो हम ड्रॉप कर सकते हैं या फिर हम उनको कम टाइम दें, कम एफर्ट दें जिससे हमारे आ, मतलब जो स्कोर है अच्छा हो सके। हमें बेसिकली स्कोर अच्छा करना है स्मार्ट वर्क करके, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगी। ये part-2 है उसी का ही डिस्कशन का, तो इसमें मैं बताना चाहूँगी। फर्स्ट हम आ जाते हैं पेपर फर्स्ट पे। तो देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड बहुत ईजी टॉपिक है, इसको आप चाहें तो कर सकते हैं आराम से। अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको देखिए हर एक, क्योंकि 50 मार्क्स का पेपर आने वाला है, 50 क्वेश्चंस आने वाले हैं सॉरी, इस यून, पूरे पेपर फर्स्ट में, तो आ, हर 10 यूनिट्स है तो हर यूनिट में से 5 क्वेश्चंस आएंगे ही। पेपर पैटर्न भी इसी तरीके से कर रहता है, आप चाहें तो देख सकते हैं पेपर। अगर आप मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करेंगे तो उसमें आपको ये पैटर्न नज़र आएगा जिस तरीके से मैं बता रही हूँ। तो अगर आप चाहें तो टीचिंग एप्टीट्यूड पर जो अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करते हैं तो आप 3 टू 5 क्वेश्चन उसमें अटैम्प्ट कर सकते हैं, है ना। इसी तरीके से हमारा रिसर्च एप्टीट्यूड भी बहुत इजी टॉपिक है, इसको भी आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कॉम्प्रिहेंशन है इस तरीके का टॉपिक जिसको आप इजीली अटैम्प्ट कर सकते हैं। कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन भी अच्छा टॉपिक है, बहुत शॉर्ट टॉपिक है, आराम से अटैम्प्ट हो जाएगा, है ना। लेकिन देखिए इसमें थोड़ा सा जैसे हम मैथमेटिकल रीजनिंग पे आ जाते हैं तो इसमें क्या है, देखिए सीरीज है, लैटर है, कोड है, रिलेशनशिप है, तो इस और टाइम और जैसे परसेंटेज है, प्रॉफिट लॉस है, इंटरेस्ट है और डिस्काउंटिंग है, तो इसमें बहुत सारे टॉपिक मैथ्स से रिलेटेड है। तो जिन बच्चों का मैथ्स अच्छा है उनके लिए तो बहुत बढ़िया है, वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका मैथमेटिकल पोर्शन अच्छा नहीं है तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगी कि आप इस टॉपिक पे ज़्यादा एम्फेसाइज करें। मैं ये ही सजेस्ट करूंगी कि आप थियोरेटिकल पोर्शन वाले टॉपिक्स को ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करें। इसी तरह लॉजिकल रीजनिंग भी है, उसमें भी वेन डायग्राम्स हैं, एनालॉग्स हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन इसमें देखिए, इसमें कुछ टॉपिक्स ऐसे देंगे जैसे प्रमाणास हैं, इस पर क्वेश्चन आता है, अनुमानास है, उपमनाज है। तो मैं ये सारा थ्योरेटिकल पोर्शन है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि ये पार्ट आपका कवर करें आप, और इस पर क्वेश्चंस भी बनते हैं, ठीक है। डाटा इंटरप्रिटेशन मैं नहीं सजेस्ट करूँगी कि आप इसको लें, क्योंकि इस टॉपिक के लिए आपको टाइम और एफर्ट बहुत देना पड़ेगा। और अगर आपका मैथमेटिकल पोर्शन अच्छा है, अगर आप अच्छे से कैलकुलेशन कर लेते हैं तो ही इसको लीजिए, अदरवाइज मैं नहीं सजेस्ट करूँगी इतने शॉर्ट टाइम में कि आप इसे अटेम्प्ट करें और इसमें अपना एफर्ट दें। हाँ, अब इसके बाद आता है यूनिट सेवन आईसीटी। ये मैं सजेस्ट करूँगी, थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है, बट इतना इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट चीज़ें नहीं है। अगर आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं आराम से। थ्योरी थ्योरेटिकल पोर्शन से रिलेटेड चैप्टर है, आराम से इसे कवर कर सकते हैं। थोड़ा लेंथी है, बट आप अगर इसको पढ़ते हैं तो आप इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं, थ्री मार्क्स ला सकते हैं आराम से, है ना। तो मैं अब आ जाते हैं people and development environment. ये भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, मैं डिफ़िकल्ट नहीं करूँगी, कहूँगी, मीडियम टॉपिक है, तो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। तो अगर आप इसे पढ़ते हैं अच्छे, थोड़ा लेंथी ज़रूर है, अगर आप इसे अच्छे से करते हैं तो डेफिनेटली आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। इसमें भी आप थ्री मार्क्स आराम से ला सकते हैं, थ्री टू फोर मार्क्स आराम से गेन कर सकते हैं। और ये भी हायर एजुकेशन सिस्टम, ये भी इसी टाइप से है। ये थोड़ा लेंथी कम है, बट थोड़ा सा यही है कि अगर आप पढ़ते हैं तो इसमें भी आप अच्छे मार्क्स गेन सकते हैं। क्योंकि देखिए इसमें मैं कुछ ऐसे यूनिट आपका जो यूनिट सिक्स है, यूनिट फोर है और सॉरी यूनिट सेवन है, सिक्स है और फाइव है, ये थोड़े से पोर्शन इस तरीके के हैं पेपर फर्स्ट में, जो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगी कि आप इन्हें करें, है ना, और या फिर अटेम्प्ट करें। बट जो थ्योरेटिकल पोर्शन है, जैसे यूनिट वन है, टू है, थ्री है, फोर है और एट नाइन टेन है, ये सारे थ्योरेटिकल पोर्शन से रिलेटेड है। अगर आप इनमें अच्छे से स्टडी करते हैं और प्रिपरेशन करते हैं तो डेफिनेटली आप आराम से नेट के पेपर में fifty five to sixty five marks gain कर सकते हैं, और इतने मार्क्स बहुत है आपको क्लियर करने के लिए पेपर फर्स्ट और स्कोर बढ़ाने के लिए भी। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी पेपर फर्स्ट में आप इन टॉपिक पर थोड़ा एम्फेसाइज करिए और उनको अच्छे से स्टडी करिए और अच्छे मार्क्स पेपर फर्स्ट में गेन करिए। पेपर फर्स्ट में आपको स्कोर तो इतना तो लाना ही लाना है कि आप आ, पास हो जाए, बट अगर आप अपना वेटेज बढ़ाना चाहते हो fifty five sixty five marks अगर लेकर चलेंगे तो इतने में आपका आराम से सारा कवर अप हो जाएगा। तो ये मेरा शॉर्ट वीडियो था part-2। इसके बाद मैं एक वीडियो और कवर करूंगी पार्ट 3 में, जिसमें मैं पेपर 2 लाइब्रेरी साइंस के बारे में डिस्कस करूंगी। तो होप सो फ्रेंड आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो और जो भी चीज़ें मैंने आपको सजेस्ट की हैं, जो भी यूनिट्स मैंने आपको बताए हैं इसमें, वो भी आपको समझ आए होंगे। और मैं यही, ए, प्रे करूँगी और विश भी करूँगी कि आप अच्छे मार्क्स गेन करें और इसी दिसंबर सेशन में 2003 में अपना UGC NET का पेपर क्लियर करें। अगर आपको कोई क्वेरी है या कोई भी डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स लिखकर बता सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। और जो भी डाउट्स हैं उन पे मैं, अ, सारा रीड करूँगी, ठीक है। और मेरी तरफ से जो भी पॉसिबल हेल्प होगी वो मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, ठीक है फ्रेंड्स। होप सो आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर मेरा वीडियो पसंद आया प्लीज़ चैनल को लाइक करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much and have a nice day friends. Please subscribe my channel.